Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास शुरू करते हैं और आज हम फिर से बात करने वाले हैं उत्तराखंड एमसीक्यू सीरीज़ की, जो कि है आज डे 18। कल हमने कवर किया था डे 17। तो चलिए आज की नई क्लास शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है, कालू मेहरा का संबंध किससे था? ऑप्शन ए है चिपको आंदोलन, ऑप्शन बी है क्रांतिवीर संगठन, ऑप्शन सी है राज्यसभा से और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, क्रांतिवीर संगठन से। कालू कालू सिंह मेहरा का जो संबंध था वो था क्रांतिवीर संगठन से। हो ओके। बाकी कालू मेहरा को उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के नाम से भी जाना जाता है और उन्होंने ही अंग्रेज़ों के खिलाफ सन अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिवीर संगठन का निर्माण किया था। अगला है, उत्तराखंड में बहुप्रचलित शब्द गोरख्याणी किसका प्रतीक है? ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, पवित्रता का। अगला एमसीक्यू है, कत्यूरी राजाओं की कुल देवी के रूप में किसे पूजा जाता है? तो वो पूजा जाता है Nanda Devi. Option number C is right answer. ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, अब आज ही इनको रिवीजन कर लो। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड का कौन सा जिला सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला जिला है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तरकाशी, चमोली, चंपावत व पिथौरागढ़। तो इसमें जो सही आंसर है वो है Pithoragarh. Option number D is right answer. अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो उत्तराखंड जो राज्य है यानी अपना जो राज्य है वो हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, पूर्व मध्य भाग में। अगला है, पहाड़ों के रानी के नाम से उत्तराखंड के किस शहर को जाना जाता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर आ जाएगा, मसूरी। अगला एमसीक्यू है, दून घाटी उत्तराखंड राज्य के किस जिले में स्थित है? देहरादून, हरिद्वार, ऋषिकेश और इनमें से कोई नहीं। तो देहरादून आपका इसमें सही आंसर है, दून घाटी देहरादून में स्थित है। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड की कोसी नदी किस नदी की सहायक नदी है? गंगा की, रामगंगा की, शारदा की और इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, रामगंगा की। अगला एमसीक्यू है, भागीरथी को किस स्थान पर गंगा के नाम से जाना जाता है? तो देवप्रयाग में, और देवप्रयाग के बाद भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी को गंगा नदी के नाम से जाना जाता है। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किस ताल को भाई बहन के ताल के नाम से जाना जाता है? तो वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, मासर ताल। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से बाल गंगा नदी किसकी सहायक नदी है? तो जो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, भिलंगना नदी।
अगला है, जाह्नवी नदी का संबंध निम्न में से किस नदी से है? काली नदी, रामगंगा नदी, अलकनंदा और भागीरथी। तो भागीरथी आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, निम्नलिखित में से भारत का प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो राजाजी राष्ट्रीय पार्क, फूलों की घाटी, जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क और गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान या पार्क। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है option number B, Jim Corbett राष्ट्रीय पार्क। अगला है, उत्तराखंड राज्य में कांचोला खर्क क्या है? राष्ट्रीय उद्यान, बांध, पहाड़ी और कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र। जिस समय हम राष्ट्रीय ओ सॉरी राज्य प्रतीक पढ़ रहे थे उसमें मैंने आपको बताया था कि कांचोला खर्क क्या है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र। एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से जैव आरक्षित क्षेत्र है? गोविंद, कार्बेट, राजाजी और नंदा देवी। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है Nanda Devi. Option number D is right answer. अगला है, प्रसिद्ध फूलों की घाटी उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी। तो आपका जो सही आंसर है वो है Chamoli. Option number C is right answer. अगला एमसीक्यू है, रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कब किया गया था? तो वो किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। Option number A is right answer. अगला है, उत्तराखंड राज्य के किस जिले का वन क्षेत्र सर्वाधिक है? उत्तरकाशी, पौड़ी, नैनीताल, चमोली। तो पौड़ी आपका इसमें सही आंसर है। अगला हमारा एमसीक्यू है, सहस्त्रधारा प्रपात के जल में क्या मिलता है? तो वहाँ मिलता है गंधक। Option number B is right answer. तो दोस्तों आपको आज की इस छोटी सी वीडियो में बहुत अच्छी नॉलेज मिली होगी। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching. Stay connected, stay blessed.